आज की कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे suprabhatamsanskritpathmala class6 का तेरहवां पाठ। इस पाठ में हम लोगों को संप्रदान कारक चतुर्थी विभक्ति के बारे में जानना है। पाठ का शीर्षक है Vidya Gyanay Dhanam Ch Danay, अर्थात विद्या ज्ञान के लिए और धन दान के लिए। ज्ञानाय और दानाय में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। तो सबसे पहले हम लोग संप्रदान कारक यानी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किस अर्थ में होता है ये जानें। आप देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कि जिसके लिए क्रिया की जाती है, अर्थात कर्ता, काम करने वाला, जिसके लिए काम करता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। हिंदी के एक उदाहरण के द्वारा हम समझते हैं, जैसे शिक्षक छात्रों को पढ़ाते हैं, तो यहाँ पे शिक्षक पढ़ाने का काम जो है छात्रों के लिए करते हैं, इसलिए छात्र जो हुआ वो संप्रदान कारक हुआ और शिक्षक कर्ता हुए, क्योंकि पढ़ाने का काम शिक्षक कर रहे हैं और ये काम वे छात्रों के लिए कर रहे हैं, इसलिए छात्रों में संप्रदान कारक यानी चतुर्थी विभक्ति हुई और शिक्षक जो हुए वो कर्ता कारक हुए। संप्रदान कारक में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है और इसका चिन्ह है को के लिए। मैंने उदाहरण के द्वारा आपको बताया था कि शिक्षक छात्र को पढ़ाते हैं, यानी पढ़ाने का काम शिक्षक छात्र के लिए कर रहे हैं, इसलिए संप्रदान कारक का चिन्ह जो है को के लिए है। एक उदाहरण के द्वारा हम देखेंगे, बालकाः क्रीडनाय क्रीड़ाक्षेत्रं गच्छन्ति। बालक खेलने के लिए, क्रीडनाय खेलने के लिए, क्रीड़ा क्षेत्रम खेल के मैदान में, गच्छन्ति जाते हैं। तो यहाँ क्रीडनाय शब्द में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया है, यानी क्रीडनाय में संप्रदान कारक है। दूसरा उदाहरण है जलम किमर्थम भवति। किमर्थम यानी किस लिए, जल किस लिए होता है। जलम जीवनाय भवति, जल जीवन के लिए होता है। चिकित्सक केभ्यः औषधम यच्छति। चिकित्सक किसके लिए दवाई, औषधम यानी दवाई देता है। चिकित्सकः रुग्णेभ्यः रोगियों के लिए औषधम यच्छति दवाई देता है। तो इस उदाहरण में ऊपर जो उदाहरण है उसमें आप देखेंगे जीवनाय और रुग्णेभ्यः ये दोनों जो हैं संप्रदान कारक।
और यहाँ पे केभ्य में भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। किम किम जो शब्द सर्वनाम रूप है, किम सर्वनाम का चतुर्थी विभक्ति में पुल्लिंग में केभ्य होता है बहुवचन में। तो इस प्रकार से आप लोगों ने ये समझ लिया होगा कि किस तरह से चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, किस अर्थ में, और संप्रदान कारक का प्रयोग किस अर्थ में होता है। कुछ अन्य उदाहरण हम देखते हैं। छात्रा पठनाय विद्यालयं गच्छन्ति। छात्र पढ़ने के लिए विद्यालय जाते हैं, पठनाय यानी पढ़ने के लिए। यूयम मित्राभ्याम पुष्पाणि आनयत। यूयम यानी तुम लोग, मित्राभ्याम यानी दो मित्रों के लिए, पुष्पाणि यानी फूलों को, आनयत यानी लाते हो। शिक्षक छात्राय ज्ञानाम ज्ञानम यच्छति। शिक्षक छात्र के लिए या छात्र को ज्ञान देते हैं। माता बालकाय दुग्धम यच्छति। माता बालक को या बालक के लिए दूध देती है। पिता पुत्राय मोदकम ददाति। पिता पुत्र को लड्डू देते हैं। सर्वज्ञ भिक्षुकाय धनम ददाति। सर्वज्ञ नाम है भिक्षुक के लिए या भिक्षुक को धन देता धन देता है। तो इस उदाहरण में आपने देखा कि पठनाय, मित्राभ्याम, छात्राय, बालकाय, पुत्राय और भिक्षुकाय ये चतुर्थ विभक्ति के शब्द हैं। अब कुछ श्लोक के माध्यम से चतुर्थ विभक्ति का प्रयोग बताया गया है। विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति परेशाम परपीड़नाय। तो विवादाय में चतुर्थी विभक्ति है, मदाय में चतुर्थी विभक्ति है और पर, परपीड़नाय में चतुर्थी विभक्ति है। विवादाय यानी विवाद के लिए, मदाय यानी घमंड के लिए, मद घमंड, और परपीड़नाय यानी दूसरों को सताने के लिए। तो अब इस पंक्ति का अर्थ देखेंगे विद्या विवाद के लिए। विद्या विवाद के लिए, धन मदाय यानी धन घमंड के लिए, और शक्ति यानी ताकत, परेशान यानी दूसरों को परपीड़नाय यानी सताने के लिए। खलस्य, ये सब किसकी किसकी होती है? तो खलस्य यानी दुष्टों की होती है। दुष्टों के पास अगर विद्या है तो वो विवाद के लिए है, धन है तो घमंड के लिए है, और अगर ताकत है तो उसका प्रयोग जो दुष्ट होते हैं, दुर्जन मनुष्य होते हैं, वो दूसरों को सताने के लिए करते हैं। विपरीत मेतत्, विपरीत मेतत् यानी ठीक इसके विपरीत साधो यानी सज्जनों के लिए ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय यानी ज्ञानाय विद्या ज्ञान के लिए, दानाय धन दान के लिए और रक्षणाय यानी शक्ति रक्षा करने के लिए होती है। एक बार फिर से हम इस श्लोक को समझ लेंगे। इस श्लोक में ये बताया गया है कि अगर दुष्टों के पास विद्या है तो विद्या विवाद के लिए है, धन घमंड के लिए है और शक्ति दूसरों को परेशान करने के लिए है। ठीक इसके विपरीत अगर सज्जनों के पास विद्या है तो विद्या ज्ञान के लिए, धन दान के लिए और शक्ति रक्षा के लिए। अगला श्लोक हम देखेंगे। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनम द्वयम। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचनम द्वयम, यानी अठारह पुराणों में और व्यास के दो वचनों में द्वयम व्या, व्यास ऋषि ने जो दो वचन अपने बताए हैं उसमें परोपकार पूर्णाय, परोपकार जो है पुण्य के लिए है और पापाय परपीड़नम और पाप परपीड़नम यानी दूसरों को सताना जो है वो पाप के लिए है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि 18 पुराणों में और व्यास द्वारा कथित दो वचन जो व्यास की दो उक्तियां हैं उसमें यही कहा गया है कि परोपकार जो है पुण्य के लिए है और दूसरों को सताना परपीड़नम यानी दूसरों को सताना पाप के लिए। अब यहाँ पे कुछ स्मरणीय बिंदु हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि किमर्थम, यहाँ पे किमर्थम का प्रयोग किया गया है। इसे उदाहरण में आप देखेंगे जलम किमर्थम भवति, तो किमर्थम जो है अव्यय है, लेकिन इसका प्रयोग किस लिए और क्यों के अर्थ में किया जाता है। क्रुद्ध दा रुच आदि के योग में चतुर्थ विभक्ति का प्रयोग होता है। ये क्रुद्ध दा और रुच ये तीन ऐसी धातुएं हैं जिसमें उपपद विभक्ति के कारण यहाँ पे हमेशा चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होगा। अकारांत पुल्लिंग शब्दों में संप्रदान कारक चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में आय, द्विवचन में आभ्याम तथा बहुवचन में एभ्यः लगाया जाता है। अकारांत पुल्लिंग शब्द यानी संप्रदान कारक चतुर्थी विभक्ति के एक वचन में आय, द्विवचन में आभ्याम और बहुवचन में एभ्यः का प्रयोग किया जाता है। अब चलिए हम लोग देखते हैं, छात्र में आय लगा छात्राय, छात्र छात्र में आभ्याम लगा छात्राभ्याम और छात्र में एभ्य लगा छात्रेभ्य। तो इस प्रकार से हम लोग इसका शब्द रूप बनाते हैं अकारांत पुल्लिंग शब्दों का। तो छात्रों से मेरा अनुरोध है कि पाठ को आसान बनाने के लिए आप इस पाठ के कठिन शब्दों को यानी शब्दार्थ को याद कर लेंगे, जिससे भाषा आपके लिए आसान हो जाएगी। अब हम लोग चलते हैं अभ्यास प्रश्न की ओर। मेरा पहला प्रश्न है मौखिक। शुद्धम उच्चारणम कुरुत, शुद्ध उच्चारण करें। अष्टादश चिकित्सकः केभ्यः कस्मै परेषां दानाय यूयं दुग्धं रक्षणाय औषधम। क्वेश्चन नंबर टू में उच्चारणम कृत्वा अर्थम वदत, उच्चारण करके अर्थ बताइए। वैधः वैधः रुग्णाभ्याम औषधम यच्छति। वैधः यानी डॉक्टर, वैद, रुग्णाभ्याम यानी दो रोगियों के लिए औषधम यानी दवा यच्छति देते हैं। सेवकः छात्रेभ्यः भोजनम यच्छति। सेवकः यानी नौकर, छात्रेभ्यः यानी छात्रों के लिए बहुवचन में है, यहाँ पे द्विवचन में है। तो नौकर छात्रों के लिए भोजन देता है। जन फलेभ्य उद्यानम गच्छति। जन यानी लोग, फलेभ्य यानी फलों के लिए उद्यान को जाते हैं। ईशा घासः अश्वाभ्याम अस्ति। यह घास जो है दो घोड़ों के लिए, अश्वाभ्याम दो घोड़ों के लिए है। अब हम लोग लिखित अभ्यास की ओर चलते हैं। तो लिखित प्रश्न में क्वेश्चन नंबर एक में है, विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चित्वा लिखत। आपको विकल्प दिया गया है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, यहाँ से आपको उचित उत्तर चुन करके भरना है। भोजन के लिए, तो के लिए के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है? भोजनाय, खादाय, खादती और खादामी। तो आपका पहला वाला ऑप्शन भोजन के लिए उचित शब्द होगा भोजनाय। पीड़ा देने के लिए खलस्य, परपीड़नाय, परपीडनम, परपीडनेन। तो यहाँ पे चतुर्थ विभक्ति में आय लगता है एक वचन में, यानी परपीड़नाय, पीड़ा देने के लिए। रोगियों के लिए तो यहाँ पर भी देख रहे हैं के लिए में संप्रदान कारक का चिन्ह लगा हुआ है। पहला ऑप्शन है आपका रुग्णम, रुग्णाभ्याम, रुग्णेभ्य और रुग्णेन। यहाँ रोगियों के लिए बहुवचन है, इसलिए रुग्णम तो हो ही नहीं सकता, रुग्णाभ्याम भी नहीं हो सकता क्योंकि द्विवचन का है, इसलिए आपका थर्ड वाला ऑप्शन रुग्णेभ्य ये सही होगा। अनाज के लिए, अनाज के लिए जब भी आपको अनाज कहा जाएगा तो अन्न के किसी एक दाने का बोध नहीं होगा। अनाज शब्द जो है वो अपने आप में बहुवचन है, इसलिए यहाँ पे ना तो अन्नाभ्याम होगा ना अन्नाय होगा, बल्कि होगा क्या, अन्नेभ्य। ये चौथा वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो अपने आप में हमेशा बहुवचन में रहते हैं, उसी प्रकार से ये अनाज है। क्वेश्चन नंबर टू में कोष्ठात उचितम पदम चित्वा लिखत, आपको ब्रैकेट में जो ये शब्द दिए गए हैं इसमें से उचित शब्द चुन करके रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। धनिका वस्त्राणि यच्छति, धनिक वस्त्रों को देता है, तो धनिक वस्त्रों को किसको देता है? अब आप देखेंगे पचनाय पकाने के लिए, खेलनाय खेलने के लिए, व्यायामाय व्यायाम के लिए, परोपकाराय परोपकार के लिए और याचकाय याचक के लिए। तो देने का काम धनिक किसके लिए करता है? याचक के लिए, यानी पहला वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। दूसरा है रामः व्यायामशालां गच्छति, राम जो है व्यायामशाला को जाता है, किस लिए जाता है, क्यों जाता है? तो व्यायामाय यानी व्यायाम के लिए जाता है। तो आपका ये वाला ऑप्शन व्यायामाय सही हो जाएगा। थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो आप स्वयं भी कर सकते हैं, बहुत ही इजी चीज़ है ये सब। तो माता भोजनस्य डैश पाकशालां गच्छति, माता भोजन का, भोजन का पाकशाला में यानी रसोई घर जाती है। तो भोजन का क्या करने के लिए रसोई घर में माँ जाती है? तो पचनाय, पकाने के लिए, यानी भोजन को पकाने के लिए माता जो है रसोई घर में जाती है। पाखी क्रीड़ा क्षेत्रम गच्छति, पाखी खेल के मैदान में जाती है, क्यों? तो खेलनाय, खेलने के लिए, पाखी खेलनाय क्रीड़ा क्षेत्रम गच्छति, पाखी खेलने के लिए खेल के मैदान में जाती है। अगला प्रश्न है सज्जना जीवंती, सज्जन जीते हैं, किस लिए जीते हैं? सज्जनों का जीवन जो होता है वो दूसरों की भलाई के लिए होता है, यानी परोपकाराय, सज्जन जो है हमेशा परोपकार के लिए जीते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री में निम्नलिखित शब्दानाम चतुर्थ विभक्ति रूपाणि लिखत। ये कुछ शब्द दिए गए हैं। इनका चतुर्थी विभक्ति का रूप लिखना आपको एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। तो सबसे पहले आपके लिए यह डिसाइड करना ज़रूरी है कि ये शब्द पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है अथवा नपुंसकलिंग है। पहला शब्द छात्रा, ये स्त्रीलिंग का शब्द है। फल, ये नपुंसक लिंग है। देश पुल्लिंग है और पूजा स्त्रीलिंग है। आपने पढ़ा होगा अकारांत शब्द स्त्रीलिंग होते हैं और ये फल जो है नपुंसक लिंग है, देश जो है पुल्लिंग है। तो अब यहाँ पे हम लिंग के आधार पे उनके रूप चलाएँगे। छात्रा, एक वचन में छात्राय, छात्राभ्याम, छात्राभ्यः। फल तो आपको पता है कि नपुंसक लिंग का जो रूप होता है वो तृतीया विभक्ति से पुल्लिंग की तरह चलने लगता है और प्रथमा द्वितीय विभक्ति में फलम फले फलानी, फलम फले फलानी होता है। तृतीया विभक्ति से ये रूप जो है पुल्लिंग की तरह चलता है, फलेन फलाभ्याम फलय, फलाय फलाभ्याम फलेभ्य। तो इसलिए यहाँ पे हुआ फलाय फलाभ्याम फलेभ्य। देश, देशाय देशाभ्याम देशेभ्य। पूजा स्त्रीलिंग शब्द है, इसलिए पूजाय पूजाय पूजाभ्याम पूजाभ्य। अगला प्रश्न है, एक पद में उत्तर देना है, एक पदे न उत्तर, एक पद में उत्तर दें। माता कस्मै दुग्धम आनयति, माता कस्मै यानी किसके लिए दूध लाती है? तो माता दूध किसके लिए लाती है? तो बालक के लिए, बालकाय। जलम कस्मै भवति, जल किस लिए होता है? तो जीवनाय, जल जो है जीवन के लिए होता है। चिकित्सकः केभ्यः औषधम यच्छति, चिकित्सक किसके लिए? केभ्यः जो है बहुवचन में है, केभ्यः औषधम यच्छति किसके लिए या किन लोगों के लिए दूध औषधम यानी दवा देती हैं? तो रुग्णेभ्य यानी जो चिकित्सक होते हैं डॉक्टर, वो रोगियों के लिए दवा देते हैं। छात्राः किमर्थं विद्यालयं गच्छन्ति, छात्र किस लिए? छात्राः यहाँ देखेंगे ये आपका स्त्रीलिंग का भी हो सकता है बहुवचन और पुल्लिंग का भी बहुवचन हो सकता है। तो छात्राः यानी अनेक छात्र या अनेक छात्राएँ किमर्थम किस लिए विद्यालय जाती हैं? तो आपका यहाँ पे होगा पठनाय, पढ़ने के लिए। लेकिन अगला प्रश्न है, वृक्षा किमर्थम फलन्ति? वृक्ष किस लिए फल फल देते हैं या क्यों फल देते हैं? तो वृक्षा परोपकाराय फलंती, यानी वृक्ष जो है हमेशा वृक्षों पे लगे हुए फल हमेशा दूसरे खाते हैं, वृक्ष अपना फल स्वयं नहीं खाते, इसलिए वृक्ष का जीवन जो होता है वो परोपकार के लिए होता है। उदाहरणानुसार प्रश्न निर्माणम कुरुत। उदाहरण के अनुसार प्रश्न निर्माण करना है। आपको यहाँ एक, एक एग्जाम्पल देके बताया गया है कि नदा परोपकाराय बहंती, नदी जो है परोपकार के लिए बहती है। आपको इसे प्रश्न बनाना है कि नदा किमर्थम बहंती, नदियाँ किस लिए बहती हैं या क्यों बहती हैं। उसी प्रकार से दूसरा उदाहरण देखेंगे, ईश्वराय नमः, ईश्वर के लिए नमस्कार। तो ईश्वराय शब्द में चतुर्थ विभक्ति का प्रयोग किया गया है, इसलिए यहाँ पे प्रश्न हम जब निर्माण करेंगे तो चतुर्थ और चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करेंगे। तो ईश्वराय शब्द चतुर्थी विभक्ति का एक वचन है और पुल्लिंग है, इसलिए यहाँ पर हम कस्मय का प्रयोग करेंगे, कस्मय नमः, और प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे, कस्मय नमः, किसके लिए नमस्कार है। कृपणा धनाय जीवती, कृपण यानी कंजूस जो है धन के लिए जीते हैं, तो धनाय के लिए भी हम एक वचन का शब्द है, एक वचन का प्रश्नवाचक शब्द यहाँ पे प्रयोग करेंगे, कृपणः कस्मै जीवती, कंजूस किसके लिए जीते हैं। अध्यापकः बालकाय पुस्तकम यच्छति, अध्यापक बालक के लिए पुस्तक देते हैं। बालकाय आप देख रहे हैं एक वचन का है, तो अध्यापकः कस्मै पुस्तकम यच्छति, किसके लिए पुस्तक देते हैं। सज्जना परेभ्य जीवंती, सज्जन दूसरों के लिए जीते हैं, तो स, यहाँ परेभ्य बहुवचन है, तो सज्जना केभ्य जीवंती, किसके लिए जीते हैं। मेघा जलाय भवंती, मेघ यानी बादल जल के लिए होते हैं, तो मेघा कस्मै भवंती, बादल किसके लिए होते हैं। यहाँ पे जिन शब्दों से आपको, जिन शब्दों के स्थान पे प्रश्नवाचक शब्द का प्रयोग करना है उसका लिंग और वचन देख करके आप वहाँ पे प्रश्नवाचक शब्दों का प्रयोग करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में है उचित क्रमेण लिखत, उचित क्रम में लिखना है आपको। तो उचित क्रम में लिखने का यहाँ पे मतलब ये है कि व्याकरण की दृष्टि से वाक्य की रचना जिस प्रकार से होती है, जैसे कर्ता, कर्म और उसके बाद क्रिया का प्रयोग किया जाता है, तो उसको ध्यान में रख के आपको इसे सजाना है। पूर्णाय भवति दानम, तो हम इसे सुटेबल सेंटेंस बनाएंगे। दा, दानम पूर्णाय भवति। दानम पूर्णाय भवति। सुखम त्यजन्ति विद्यायै छात्रा। छात्रा विद्यायै विद्यायै सुखम त्यजन्ति। छात्रा विद्या के लिए सुख को त्यागते हैं। छात्र विद्या के लिए सुख को त्यागते हैं। भवति पुस्तकम ज्ञानाय। पुस्तकम ज्ञानाय भवति, पुस्तक ज्ञान के लिए होता है। भोजनम सेवकः यच्छति छात्रेभ्यः। तो सेवकः छात्रेभ्यः भोजनम यच्छति, सेवक छात्रों के लिए भोजन देते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रश्न समझ में आ गया होगा। आपको व्याकरण की दृष्टि से कर्ता, कर्म और क्रिया का प्रयोग करना है। जिस प्रकार से हम लोग वाक्य बनाते हैं, वाक्य का जो नियम होता है उसको यहाँ पे फॉलो करना है। अधोलिखित विकल्पेभ्य उचितम उत्तरम चिनुत। नीचे लिखे गए विकल्प से उचित उत्तर चुनना है। तो मनुष्य जीवन के लिए है, मनुष्य जीवन के लिए क्या है? घूमने फिरने के लिए है, आराम करने के लिए है, दूसरों को कष्ट देने के लिए है या परोपकार के लिए है। तो मनुष्य का जीवन जो है, सृष्टि में जितने भी जीव हैं उनमें सबसे ज़्यादा बौद्धिक प्राणी मनुष्य है। मनुष्य के अंदर चेतना बहुत अधिक है। तो मनुष्य योनि में जन्म लेने के बाद अगर दूसरों की भलाई न की जाए तो जीवन बेकार है। इसलिए मनुष्य का जो जीवन होता है वो परोपकार के लिए होता है। आपका ये वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। रचनात्मक अभ्यास। कुछ बच्चे कहते हैं कि मैम रचनात्मक अभ्यास भी करा दीजिए, तो मैंने सोचा कि इस पाठ का मैं करा दूं। अगले वीडियो में तो मैं कंफर्म नहीं थी कि बच्चों को इसमें भी परेशानी हो रही है, इसलिए मैंने इस पाठ का करा दिया है। आप यहाँ देखेंगे, चित्र को देखेंगे, शिक्षक जो हैं पढ़ा रहे हैं और चित्र को देख करके आपको चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना है। यानी शिक्षक छात्रों की संख्या दो से अधिक है तो छात्रेभ्य पाठयति। शिक्षक जो है एक है, इसलिए आपके कर्ता के अनुसार क्रिया होगी। शिक्षक छात्रेभ्य पाठयति, शिक्षक छात्रों को पढ़ाते हैं। वृक्षा परोपकाराय फलन्ति, वृक्ष परोपकार के लिए फलते हैं। चिकित्सक रुग्णाय भवति, यहाँ पे देखेंगे कि एक रोगी है तो रुग्णाय रोगियों के लिए यहाँ पे होगा, रोगी के लिए होते हैं। चाहे आप यहाँ पे रुग्णेभ्य रुग्णेभ्यः का भी प्रयोग कर सकते हैं, अनेक रोगियों का बहुवचन में भी। दोनों में से किसी एक शब्द का प्रयोग करेंगे, आपका वाक्य जो है सही हो जाएगा। वयम भ्रमणाय उद्यानम गच्छामः, हम लोग घूमने के लिए उद्यान को जाते हैं। अगला जो है आपका परियोजना कार्य है। यहाँ पे आपको, आप अपने घर एवं विद्यालय में परोपकार के लिए क्या कार्य करते हैं उसका चार्ट बनाना है। जैसे कौन सा ऐसा काम आप करते हैं जिससे दूसरों की भलाई होती है, उसका आप एक चार्ट पेपर बनाएंगे। और दूसरा है कि दूसरों का उपकार करने वाली किन्हीं पांच वस्तुओं के चित्र चिपका कर उनके नाम लिखें। तो सबसे पहले वृक्ष का दिया गया है, आप यहाँ पे नदी या झरना बना सकते हैं। फिर आप सूरज को बना सकते हैं, क्योंकि सूरज भी हमें लाइट देता है, सूरज भी परोपकार का काम करता है। यहाँ पे आप गाय देने वाली, दूध देने वाली गाय का एक चित्र बना दे सकते हैं, गाय जो है दूध देती है। यहाँ पे आप किसी भी एक वर्कर का दे सकते हैं, जैसे ट्रैफिक पुलिस है वो दूसरों की सेवा करता है, या फिर पुलिस है वो करता है। तो इस तरह का आप चित्र बना सकते हैं, यहाँ पे फोटो चिपका सकते हैं। और ये अगला जो प्रश्न है, जैसे जो सज्जन होते हैं, महात्मा होते हैं, आपके शिक्षक हैं, दूसरों की भलाई के, छात्रों की भलाई के लिए शिक्षक आजीवन ज्ञानदान करते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पे चित्र चिपका सकते हैं, आपका परियोजना कार्य पूरा हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा ताकि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप अपने विचार कमेंट के द्वारा हमें बताइएगा। धन्यवाद।